नमस्कार प्यारे बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का खंड शिक्षा अधिकारी के इस बैच में। मैं वीके शुक्ला आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सभी लोग? चलिए, कल जो हम लोगों ने वीडियो देखा था उसमें हमने भारत के संवैधानिक जो विकास है हमारा, भारत के संविधान का जो विकास हुआ था, क्रमवार तरीके से कैसे विकास हुआ था, हम लोगों ने देखा था कि भारत का जो संवैधानिक इतिहास है, भारत के संविधान का जो डेवलपमेंट हुआ था, उसको हमने दो हिस्सों में बांटा था। पहला हिस्सा हमारा जो था दोस्तों, वो था ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत जो भारत में प्रशासन होता था, भारत में जो गवर्नेंस होता था, शासन होता था, एक हिस्सा हमने बांट दिया था उसको, जो हमारा ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत शासन व्यवस्था थी, जो 1773 से लेकर अठारह तक देखा हमने उसका कार्यकाल था। फिर उसके बाद दूसरा डेवलपमेंट का जो काल हमारा आता है, उसको यदि हम चाहते हैं तो ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत जो है वो शासन की देख लेते हैं, क्योंकि सत्रह सौ अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति होती है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद एक आमूलचूल परिवर्तन होता है। उस परिवर्तन का परिणाम ये निकलता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के फलस्वरूप जो ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई थी भारत में शासन करने के लिए, भारत में व्यापार को कंट्रोल करने के लिए, उस ईस्ट इंडिया कंपनी से शासन लेकर किसको दे दिया जाता है? अठारह सौ अट्ठावन के राजलेख के द्वारा या चार्टर एक्ट ऑफ 1858 के द्वारा क्राउन के हाथों में। मींस जो शासन अभी तक ईस्ट इंडिया कंपनी देखा करती थी, वो शासन चला गया हमारा जो है वो क्राउन के अंतर्गत। क्राउन के अंतर्गत जहां से जाता हुआ अठारह सौ अट्ठावन से लेकर लगभग सन उन्नीस सौ सैंतालीस तक का कार्यकाल रहता है। लगभग यदि हम देखते हैं तो करीब 90 साल का कार्यकाल रहता है, जो अठारह सौ अट्ठावन से लेकर वहां तक जाता है उन्नीस सौ सैंतालीस तक। तो उन्नीस सौ सैंतालीस तक का हमने कार्यकाल देखा। फिर उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भारतीय संविधान के बनाने की रूपरेखा तैयार होने लगी। मीन्स भारत के संविधान को बनाने के लिए संविधान सभा का गठन होता है। संविधान सभा की जो आगे की संविधान बनाने की परिचर्चा है, वहां पर हम उस चीज को हम लोग उस वीडियो में देखेंगे। आज की क्लास में हम लोग देखते हैं कि जो एक्ट बनाए गए थे क्रमवार तरीके से, उन एक्ट की जो विशेष बातें थी, जो परीक्षा को दृष्टिगत रखते हुए कभी न कभी पूछे जाते हैं, तो हम उन टॉपिक पर आते हैं कि एक एक एक्ट का हम देखेंगे कि किस तरह से क्रमवार तरीके से भारत के संविधान का जो है वो विकास हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग प्रारंभ करते हैं भारत के संविधान का संवैधानिक विकास। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं सन <clears throat> 1600 का राजलेख। 1600 का राजलेख, इस राजलेख के द्वारा महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने भारत में East India Company, East India Company की स्थापना का स्थापना का प्रावधान किया। ठीक है, महारानी एलिजाबेथ ने सन 1600 के राजलेख के द्वारा भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की। ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी की जब स्थापना की तो यहाँ पर एक चीज और देखने वाली बात है, तो वहाँ पर क्या कर दिया इन्होंने, क्योंकि इस कंपनी की जब स्थापना की गई तो कंपनी की स्थापना के साथ साथ ही भारत में जो व्यापार ईस्ट इंडिया कंपनी कर रही थी उनका पर्पज ईस्ट इंडिया कंपनी का जो था स्थापना करने का, उसका उद्देश्य था भारत में जो व्यापार आप कर रहे थे उस व्यापार को विनियमित करना, रेगुलेट करना। इस राजलेख के द्वारा भारत में जो ईस्ट इंडिया कंपनी स्थापित की जाती है उस ईस्ट इंडिया कंपनी का पर्पज क्या था, उस ईस्ट इंडिया कंपनी का पर्पज था भारत में जो व्यापार किया जा रहा उस व्यापार को रेगुलराइज करना। ठीक है, उसके बाद आते हैं हम <clears throat> 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। देखिए ये जो एक्ट है बेटा 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, ये आप मान के चलिए कि हमारी परीक्षा में एक प्रश्न तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से पूछा ही जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो कभी-कभी कंफ्यूजन ये करते हैं कि 1773 1774 दो ईयर में बहुत कंफ्यूजन होता है, उसका मैं आपको यहाँ पर दूर कर दे रहा हूं कि एक प्रश्न जो सबसे ज्यादा आता है और विवादित हो जाता है वो ये आता है कि <clears throat> किस रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा कलकत्ता में, कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। ठीक, तो जो एक्ट था, जिस एक्ट के द्वारा स्थापना की गई थी वो था 1773 का एक्ट, लेकिन स्थापना किस वर्ष में की गई थी? स्थापना की गई थी 1774 में।
ठीक, तो यहाँ पे अपने को ये ध्यान रखना है कि पूछा क्या जा रहा है। पूछा ये जा रहा है कि किस रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा, यदि प्रश्न आता है कि किस रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी, तो आंसर होगा हमारा 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। लेकिन यदि यह पूछ लिया जाता है कि किस वर्ष कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी, तब आपको लगाना है 1774। ये यहाँ पर ध्यान रखना है, क्योंकि कई बार ये कंफ्यूजन आ जाता है, प्रश्न पढ़ने में हम थोड़ा सा जल्दबाजी कर बैठते हैं और उसके चक्कर में हमारा प्रश्न जो हमारा बना बनाया रहता है वो प्रश्न हमारा गलत हो जाता है। तो यहाँ पर हमको ध्यान देना है, ठीक है। चलिए अब आते हैं हम जो इसके महत्वपूर्ण पॉइंट्स थे, कौन-कौन से महत्वपूर्ण पॉइंट हैं इस रेगुलेटिंग एक्ट की 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के से, ठीक है। तो देखिए दो चीजें हैं, 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट जो आया था उसके द्वारा आप समझिए जो व्यापारिक केंद्र था बिंदु, व्यापारिक जो केंद्र बिंदु था वो क्या था? व्यापारिक केंद्र बिंदु भारत और इंग्लैंड, ये दो देश जो है वो व्यापारिक केंद्र बिंदु थे ईस्ट इंडिया कंपनी के। भारत से वो व्यापार करते थे, कहाँ ले जाकर बेचते थे? इंग्लैंड में बेचते थे। तो भारत में व्यापारिक जो केंद्र थे वो दो स्तर के थे। कहाँ कहाँ व्यापारिक केंद्र बिंदु था? भारत और इंग्लैंड, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया कि कंपनी के संपूर्ण प्रशासन के सुपरविजन के लिए इंग्लैंड में दो संस्थाओं का निर्माण किया। व्यापारिक दो केंद्र थे, ठीक है। तो उन्होंने कहा जो भी व्यापारिक गतिविधियाँ चल रही हैं भारत में उसके सुपरविजन के लिए, बहुत सारी व्यापारिक गतिविधियाँ जो चल रही थी उनके सुपरविजन के लिए, उनके अधीक्षण के लिए उन्होंने क्या किया, दो संस्थाओं का निर्माण किया। कौन-कौन सी संस्थाएँ थी? पहला तो था इनका board of directors, court of director था, यानी निदेशक मंडल, निदेशक मंडल इसे कहते थे board of directors, board of directors. और दूसरा जो था वो था हमारा स्वत्वधारी मंडल, मींस कोर्ट ऑफ प्रोपराइटर्स, स्वत्वधारी मंडल यानी कोर्ट ऑफ प्रोपराइटर।
ठीक है, ये दो संस्थाओं का निर्माण किया गया 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा। 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट का के मुख्य पॉइंट क्या थे? पहला पॉइंट तो आप समझ लीजिए कि व्यापारिक केंद्र बिंदु, जो व्यापारिक केंद्र बिंदु था वो दो पे केंद्र बिंदु था, एक तो था भारत और दूसरा था हमारा इंग्लैंड। इन जो व्यापारिक केंद्र बिंदुओं पर जो व्यापारिक गतिविधियां होती थी, उन व्यापारिक गतिविधियों पर नजर रखने के लिए, उनकी कार्य प्रणाली को सुपरवीन, सुपरवीन करने के लिए, सुपरविजन करने के लिए उन्होंने क्या किया, दो संस्थाओं का निर्माण करते हैं, दो संस्थाओं की स्थापना की गई। एक तो किया गया निदेशक मंडल और दूसरा किया गया स्वत्वधारी मंडल, यानी निदेशक मंडल और स्वत्वधारी मंडल जो है इनकी स्थापना की गई। इसमें कितने व्यक्ति होते थे? तो जो निदेशक मंडल होता था हमारा, उसमें 24 व्यक्ति जो है होते थे। निदेशक मंडल में इसलिए 24 व्यक्तियों की एक संस्था थी। निदेशक मंडल कितने व्यक्तियों की संस्था थी? 24 व्यक्तियों की ये हमारी एक संस्था थी जिसमें 24 व्यक्ति हुआ करते थे। ठीक है, इसके बाद अब जो अगला इसमें महत्वपूर्ण बिंदु है जहां से प्रश्न हमारा बनता है, जो बंगाल की गवर्नर को तीनों प्रेसिडेंसी जो थी, ठीक है, तो जो बंगाल का गवर्नर होता था, बंगाल के गवर्नर को तीनों प्रेसिडेंसी का प्रेसिडेंसी का गवर्नर बना दिया गया। ठीक है, बंगाल के गवर्नर को तीनों प्रेसिडेंसी का क्या कर दिया इन्होंने, गवर्नर जो है जनरल बना दिया। गवर्नर मींस यहां पर क्या हो गया, गवर्नर जनरल बना दिया। ठीक है, बंगाल के गवर्नर को तीनों प्रेसिडेंसी, कौन कौन सी तीन प्रेसिडेंसी थी, बम, बंबई, बिहार और उड़ीसा, ती तीनों जो है प्रेसिडेंसी थी, इन यहाँ का गवर्नर जनरल बना दिया गया। ठीक है, एक तो ये महत्वपूर्ण पॉइंट कि किस अधिनियम के द्वारा बंगाल के गवर्नर को तीनों प्रेसिडेंसीज का क्या कर दिया गया था, गवर्नर जनरल बना दिया गया, तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा। नेक्स्ट पॉइंट इसका जो होता था सबसे महत्वपूर्ण है कि कलकत्ता में, कलकत्ता में एक सर्वोच्च न्यायालय की, एक सर्वोच्च न्यायालय की, एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया। ठीक है, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में यह प्रावधान किया गया कि कलकत्ता में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की जाए। फलस्वरूप 1774 में कलकत्ता में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई, जिसमें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो मुख्य न्यायाधीश थे सर एलिजाह सर एलिजा एम्पे। ठीक, सर एलिजा एम्पे जो है इस सर्वोच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश थे और इनके साथ तीन सदस्य और नियुक्त किए गए, तीन सदस्य और यानी तीन अन्य न्यायाधीश भी नियुक्त किए गए। तो कभी-कभी एग्जाम में आपके यहाँ, यहाँ पर से यह प्रश्न पूछा जाता है कि जो सर्वोच्च न्यायालय कलकत्ता में स्थापित किया गया था उसके मुख्य न्यायाधीश कौन थे, पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो यहाँ पर आपको याद रखना कि सर एलिजा एम्पे जो है वो यहाँ के पहले मुख्य न्यायाधीश के रूप में उनको नियुक्ति उनकी की गई थी। ठीक है, और तीन अन्य न्यायाधीश भी यहाँ पर नियुक्त की गए। तो जो कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी उसमें कितने कुल न्यायाधीश थे? तो चार न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई थी। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट इसमें है इस एक्ट में कि जो सर्वोच्च न्यायालय कलकत्ता में स्थापित किया गया था, जो सर्वोच्च न्यायालय कलकत्ता में स्थापित किया गया उस सर्वोच्च न्यायालय की अपील कहाँ होती थी? मान लीजिए सर्वोच्च न्यायालय ने कोई फैसला सुना दिया, लेकिन कोई व्यक्ति हो जो उस फैसले से क्या है, व्यथित है, पीड़ित है, तो उसके लिए उन्होंने कहा कि यदि कोई व्यक्ति कलकत्ता स्थित सर्वोच्च न्यायालय के आदेश या किसी निर्णय से व्यथित है तो ऐसा व्यक्ति इंग्लैंड स्थित प्रिवी काउंसिल को, इंग्लैंड स्थित प्रिवी काउंसिल को, ठीक है, प्रिवी काउंसिल को अपील कर सकता था। ठीक है, उन्होंने कहा सर्वोच्च न्यायालय में अपील, सर्वोच्च न्यायालय से अपील करने का प्रावधान कहाँ था? तो सर्वोच्च न्यायालय से अपील करने का प्रावधान वहां पर कहाँ दिया गया था बेटा? प्रिवी काउंसिल में आप अपील कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब इसके बाद आता है हमारा अगला जो एक्ट है वह है पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी। देखिए सत्रह सौ तिहत्तर का जो रेगुलेटिंग एक्ट बनाया गया तो बहुत सारी व्यवहारिक जो है कमियां इस एक्ट में रह गई, बहुत सारी व्यवहारिक कमियां रह गई। तो उन कमियों को दूर करने के लिए एक तो सत्रह सौ इक्यासी में अमेंडिंग एक्ट लाया गया, सत्रह सौ इक्यासी में एक अमेंडमेंट एक्ट लाया गया, लेकिन उस अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा भी जो दोष थे 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में, उन दोषों को दूर नहीं कर पाए, ठीक है। लेकिन सत्रह सौ चौरासी में फिर लाया जाता है एक सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट, ठीक है। जब पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी का लाया जाता है तो इसके द्वारा कंपनी के जो व्यवहारिक गुण दोष थे उसको दूर करने का प्रयास किया गया। सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट, सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट, ठीक है। आइए हम इसके महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखते हैं। इस एक्ट के द्वारा सबसे पहले क्या किया गया कि कंपनी के व्यापारिक एवं राजनैतिक क्रियाकलापों को अलग किया गया। व्यापारिक एवं राजनैतिक क्रियाकलापों को अलग किया गया। पहला जो महत्वपूर्ण पॉइंट था कि सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के द्वारा उन्होंने क्या किया, जो ये एक अंतर नहीं था, व्यापारिक एवं राजनैतिक जो गतिविधियां थी उन गतिविधियों के मध्य ना तो सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में कोई अलग से प्रावधान था, ना ही सत्रह सौ इक्यासी का जो अमेंडिंग एक्ट आता है उसमें कोई प्रावधान रहता है। तो उस चीज के लिए उन्होंने क्या किया कि सबसे पहले उन्होंने कहा कि जो व्यापारिक और राजनैतिक गतिविधियां हैं इन गतिविधियों को क्या कर दिया जाए, अलग कर दिया जाए, ठीक है। जब इनको अलग कर दिया गया तो जो जब अलग कर दिया जाता है तो गवर्नर जनरल की जो परिषद रहती है वो कितनी कर दी गई। पहले गवर्नर जनरल की जो परिषद होती थी, पहले की जो गवर्नर जनरल की परिषद में जो सदस्यों की संख्या थी, परिषद में सदस्यों की संख्या को चार से घटाकर तीन कर दी गई। चार से घटाकर तीन कर दी गई। पहले कितनी थी? गवर्नर जनरल की परिषद में सदस्यों की संख्या पहले चार होती थी, बाद में उसको इस एक्ट के द्वारा घटाकर कितनी कर दी गई? तीन कर दी गई, ठीक है। तथा इसी एक्ट के द्वारा उन्होंने क्या किया कि जो कंपनी के कर्मचारी थे, ठीक है, इसी एक्ट के द्वारा उन्होंने क्या किया, कंपनी के कर्मचारियों को उपहार लेने पर प्रतिबंध लग...
कंपनी के कर्मचारियों को उपहार लेने पर प्रतिबंध लगा दिया गया कि किसी प्रकार का आप प्रतिबंध लगा दिया गया कि किसी प्रकार का आप उपहार जो है वह किसी अन्य व्यक्ति से ग्रहण नहीं करेंगे, ना ही लेंगे उनसे। फिर इसके बाद आता है हमारा सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट, ठीक है, सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट आता है। सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट। इस चार्टर एक्ट में सत्रह सौ तिरानवे का जो चार्टर एक्ट आता है, इसके द्वारा उन्होंने एक परिवर्तन किया था जो महत्वपूर्ण है, परीक्षा में कभी-कभी पूछा जाता है, वो मैं आपको बता देता हूं कि कौन सा इसके द्वारा क्या काम किया गया था। उन्होंने जो कंपनी का शासन था, जो कंपनी का शासन था, इस शासन को 20 वर्षों के लिए बढ़ा दिया, के लिए बढ़ा दिया था, ठीक है। एक चीज इसके द्वारा की गई थी सत्रह सौ तिरानवे के द्वारा कि 20 वर्ष के लिए बढ़ा देते हैं। तो जब 20 वर्षों के लिए बढ़ा दिए तो 20 वर्षों तक जब शासन चला तो 20 वर्षों के बाद एक नया एक्ट आता है, कौन सा? 1813 का चार्टर एक्ट, 1813 का चार्टर एक्ट। देखिए ये सारे एक्ट जो आप पढ़ रहे हैं, जैसे रेगुलेटिंग एक्ट आया, ठीक है, या रेगुलेटिंग एक्ट के साथ साथ आप पिट्स इंडिया एक्ट पढ़े, चार्टर एक्ट पढ़ रहे हैं, या तमाम प्रकार के नाम अलग-अलग आ रहे हैं, तो इनका कोई अलग नाम दे देने से इनका, इनके कि सर नाम क्यों चेंज हो रहे हैं, तो नाम से कोई फर्क नहीं पड़ता है ना। वो कानून है, कभी उनका नाम रेगुलेटिंग एक्ट रख दिया गया, कभी पिट्स इंडिया एक्ट रख दिया गया, कभी चार्टर एक्ट रख दिया गया, लेकिन पर्पज और मकसद दोनों कानूनों का कैसा है, एक जैसा है, ठीक है। तो यहां पर देखते हैं हम 1813 का जो हमारा चार्टर एक्ट था। पहला पॉइंट, कंपनी के एकाधिकार को, कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया। ठीक है, कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया और जो ईसाई मिशनरीज थी भारत के बाहर, जो ईसाई मिशनरीज थी उन ईसाई मिशनरीज को भारत में आकर धर्म के प्रचार की स्वतंत्रता दी गई। दूसरा पॉइंट था इसमें ईसाई मिशनरियों, ईसाई मिशनरियों को भारत आने की स्वतंत्रता दी गई। ठीक, मीन्स <coughs> ईसाई मिशनरीज जो थी उन्हें भारत आके अपने धर्म के प्रचार और प्रसार की पूरी तरीके से स्वतंत्रता दी गई। ठीक है, यहां पर जो पहला हमने पॉइंट देखा कि कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया, तो जो कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार था वो समाप्त कर दिया गया, लेकिन दो ऐसे व्यापार थे, दो ऐसे केंद्र बिंदु थे उस व्यापार के जिनके संबंध में एकाधिकार को समाप्त नहीं किया गया था। वो दो क्या थे, यहां पर मैं आपको बताता हूं। वो दो थे चीन के साथ व्यापार, चीन के साथ व्यापार और चाय का व्यापार, चाय का व्यापार। मीन्स चीन के साथ व्यापार करने और चाय का व्यापार करने, चाय की व्याप, चाय के व्यापार और चीन के साथ व्यापार करने के का जो एकाधिकार था, इस एकाधिकार को ये बनाए रखे थे। ये एकाधिकार नहीं समाप्त किया गया था 1813 के चार्टर एक्ट के द्वारा। ठीक है, चार्टर एक्ट के द्वारा जो ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार था उस व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया, परंतु इसके साथ साथ उन्होंने क्या किया, दो ऐसी जगहों पर, दो ऐसे व्यापार पर उन्होंने कंपनी के एकाधिकार को बने रहने दिया। वो कौन कौन सा था? पहला तो था कि चीन के साथ जो इनकी व्यापारिक गतिविधियां चल रही थी उनको उन्होंने नहीं टच किया, और जो चाय का व्यापार था, यानी चीन और चाय, चीन और चाय का व्यापार, दो चीज याद रखिएगा आप, चीन और चाय के व्यापार पर एकाधिकार को नहीं समाप्त किया गया। इसके अलावा जितनी भी व्यापारिक एकाधिकार था वो 1813 के चार्टर एक्ट के द्वारा पूरी तरीके से उस व्यापारिक एकाधिकार को इन्होंने क्या कर दिया, इस एक्ट के द्वारा समाप्त कर दिया गया।
अगला इसमें जो महत्वपूर्ण पॉइंट था वो था इस एक्ट के द्वारा भारत में शिक्षा पर शिक्षा पर उन्होंने क्या किया कि प्रतिवर्ष मीन्स सालाना जो है एक लाख रुपए खर्च करने का प्रावधान किया। एक लाख रुपए खर्च करने का प्रावधान किया। ठीक है, उन्होंने कहा कि शिक्षा पर आप सालाना एक लाख रुपए खर्च करिए। ठीक, शिक्षा पर कितना खर्च करने की बात इन्होंने की कि हम इस एक्ट के द्वारा ये उपबंध कर दे रहे हैं कि भारत में शिक्षा के ऊपर एक लाख रुपए प्रतिवर्ष खर्च करने की बात की। उन्होंने क्यों किया एक लाख रुपए शिक्षा के ऊपर खर्च करने से उनको क्या फायदा था? उनका फायदा ये था कि भारतीयों को भी यह लगे कि हम आपके लिए कुछ कर रहे हैं। ठीक, बाकी उनको कोई शौक नहीं था कि हिंदुस्तानी पढ़ लिख लेते तो उनके पढ़ लिख लेने से आईएएस कलेक्टर बन जाने से उन्हें किसी प्रकार का कोई फायदा था। वो केवल ये शो करना चाहते थे, ये दिखाना चाहते थे कि हाँ, हमारे मन में आपके लिए भी कुछ है, हम आपके लिए कुछ करना चाहते हैं। इसलिए उन्होंने ये छोटा सा लॉलीपॉप दिया कि 1813 के चार्टर एक्ट में उन्होंने कहा कि हम शिक्षा पर अब प्रतिवर्ष एक लाख रुपए खर्च करेंगे। ठीक है, एक तो ये महत्वपूर्ण पॉइंट था। उसके बाद जो महत्वपूर्ण पॉइंट आया था वो था कि इस राजलेख के द्वारा जो भी कलकत्ता, बंबई और मद्रास की सरकारें थी उनके विधियों को ब्रिटिश संसद द्वारा अनुमोदन अनिवार्य कर दिया गया। ठीक है, मान लीजिए क्या कर दिया उन्होंने कि जो भारत में गवर्निंग बॉडी थी, जो भारत की गवर्निंग बॉडी थी, कौन था? मैंने आपको बताया पहले ही, बंगाल के गवर्नर को क्या कर दिया गया, तीनों प्रेसिडेंसी का गवर्नर जनरल बना दिया गया। तो उस गवर्नर जनरल की जो परिषद होती थी उसे क्या था, कानून बनाने का अधिकार था। ठीक है, जो गवर्नर जनरल होता था तीनों प्रेसिडेंसीज का, उस गवर्नर जनरल की जो परिषद होती थी, काउंसिल होती थी, उस काउंसिल को क्या कर दिया था उन्होंने, विधि बनाने का अधिकार था। तो उन्होंने कहा कि 1813 के एक्ट में यह प्रावधान उन्होंने कर दिया कि गवर्नर जनरल की जो परिषद है वो कानून का निर्माण करे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक, लेकिन उस कानून को जब तक ब्रिटिश की संसद का अनुमोदन नहीं प्राप्त होगा तब तक वह कानून प्रभावी रूप से लागू नहीं किया जा सकता। उन्होंने क्या कर दिया, गवर्नर जनरल की परिषद के द्वारा जो कानून बनाया जाना था उस बनाए गए कानून के संबंध में उन्होंने क्या कर दिया कि अंतिम रूप से जब तक वह ब्रिटिश संसद द्वारा अनुमोदित नहीं हो जाती, ब्रिटिश संसद द्वारा अनुमोदन अनिवार्य कर दिया। मीन्स अप्रूवल जो था वो अनिवार्य कर दिया कि जब तक अप्रूवल नहीं हो जाता है तब तक वह गवर्नर जनरल की जो परिषद रहती थी वो उसके द्वारा बनाया गया कानून निष्प्रभावी रहेगा। ठीक है, तो ये 1813 के महत्वपूर्ण पॉइंट है। पहला पॉइंट क्या था? व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया चीन और चाय को छोड़कर। मीन्स चीन और चाय के साथ जो व्यापार चल रहा था, चीन और चाय का व्यापार जो था वो व्यापार पर एकाधिकार को वैसे ही बना रहने दिया गया। बाकी जो व्यापारिक एकाधिकार था कंपनी का, उस व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया। दूसरा पॉइंट ये था इस एक्ट के द्वारा कि ईसाई मिशनरीज जो थी, ईसाई मिशनरियां जो थी भारत के बाहर, उन्हें भारत में आने की अनुमति दे दी गई और भारत में अपने धर्म के प्रचार और प्रसार की इनको आजादी दे दी गई, स्वतंत्रता दे दी गई। तीसरा जो महत्वपूर्ण पॉइंट इसमें निकल कर आता है वो ये आता है कि इसी एक्ट के द्वारा भारत में शिक्षा पर पहली बार कोई बजट अनुमोदित किया गया, कोई बजट का प्रावधान रखा गया। पहली बार किस अमेंड, किस एक्ट के द्वारा भारत में शिक्षा पर जो बजट का प्रावधान था वो किस एक्ट, किस एक्ट के द्वारा किया गया? तो 1813 के चार्टर एक्ट के द्वारा ये प्रावधान किया गया। ठीक है, चौथा जो पॉइंट इसमें निकल के आता है वो ये आता है कि जो गवर्नर जनरल की जो परिषद थी, उस परिषद द्वारा जो कानून बनाया जाता था उस कानून का जब तक ब्रिटिश संसद द्वारा अनुमोदन नहीं हो जाता था तब तक गवर्नर जनरल की परिषद के द्वारा बनाए गए कानून को प्रभावी तरीके से इंप्लीमेंट नहीं किया जा सकता था। क्लियर है यहां पर? चलिए अब हम आते हैं 1833 के चार्टर एक्ट पर। ठीक है, चूंकि मैं पहले ही बताया कि अठारह सौ उन्नीस सौ जो आपने देखा था सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट, उसके द्वारा क्या किया, 20 साल के लिए बढ़ा दिया गया था। ठीक है, कि शासन की जो गतिविधि थी 20 साल के लिए बढ़ा दिया गया। 1813 का जब चार्टर एक्ट आता है तो 1813 के चार्टर एक्ट में भी उन्होंने क्या किया, कंपनी का जो व्यापारिक गतिविधि थी उसको फर्दर आगे जो है वह 20 वर्षों के लिए ये क्या करते हैं, बढ़ा देते हैं। ठीक, 1833 का चार्टर एक्ट, ठीक है, 1800, तो 1833 का जो चार्टर एक्ट आता है इसके द्वारा उन्होंने क्या कर दिया, कंपनी के शासन को 20 वर्षों के लिए पुनः बढ़ा दिया। कंपनी के शासन को पुनः 20 वर्षों के लिए, 20 वर्षों के लिए बढ़ा दिया। ठीक है, पुनः 20 वर्षों के लिए बढ़ा दिया। दूसरा इनमें जो महत्वपूर्ण पॉइंट था, पहले हमने देखा कि क्या किए थे उन्होंने, जो बंगाल के गवर्नर थे उनको तीनों प्रेसिडेंसीज का गवर्नर जनरल बना दिया। बंगाल की गवर्नर को तीनों प्रेसिडेंसीज का गवर्नर जनरल बना दिया। उसके बाद वो जो बंगाल की गवर्नर जनरल थे उन्हें संपूर्ण भारत का गवर्नर जनरल बना दिया जाता है। इस एक्ट के द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को संपूर्ण भारत का, बंगाल के गवर्नर जनरल को संपूर्ण भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। और इस तरह उन्होंने क्या किया, जो शासन था उस शासन का इन्होंने भारत में क्या कर दिया, केंद्रीकरण कर दिया। जो भारत की शासन प्रणाली थी उस शासन प्रणाली का इन्होंने क्या कर दिया, केंद्रीकरण कर दिया, विकेंद्रीकरण, केंद्रीकरण कर देते हैं। ठीक है, तो 1833 की चार्टर एक्ट के द्वारा दो पहले महत्वपूर्ण पॉइंट आ रहे हैं, उनको आप देखिए ध्यान से कि कंपनी के शासन को पुनः 20 वर्षों के लिए बढ़ा देते हैं तथा बंगाल के गवर्नर जनरल को संपूर्ण जो है वो क्या करते हैं, भारत का गवर्नर जनरल बना देते हैं। इसके बाद अगला पॉइंट आता है, अभी आपने देखा जो 1813 का चार्टर एक्ट था, उन्होंने क्या कहा कि गवर्नर जनरल की जो परिषद है उसके द्वारा बनाए गए कानून जब तक ब्रिटिश संसद द्वारा अनुमोदित नहीं हो जाएंगे वो निष्प्रभावी होंगे। लेकिन फिर 1833 के चार्टर एक्ट में इन्होंने क्या कह दिया कि जो गवर्नर जनरल है, गवर्नर जनरल द्वारा बनाया गया कानून, बनाया गया कानून ही क्या होता था, अधिनियम बन जाता था, अधिनियम बन जाता था। इस एक्ट के द्वारा इन्होंने ये कर दिया कि अब अनुमोदन की आवश्यकता नहीं है और अनुमोदन के अलावा आप बिना अनुमोदन के ही काम कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा उन्होंने क्या एक चीज और कर दी कि गवर्नर जनरल की जो परिषद थी, गवर्नर जनरल की परिषद में विधि सदस्य की नियुक्ति की गई। विधि सदस्य की नियुक्ति कर दी गई। ठीक है, गवर्नर जनरल की परिषद में उन्होंने क्या कर दिया, एक विधि सदस्य की नियुक्ति कर दी गई, उनको शामिल कर दिया गया। ठीक है, लेकिन ये जो विधि सदस्य था ये केवल क्या करता था, भाग लेता था बैठकों में। जो गवर्नर जनरल की जो परिषद की जो बैठक होती थी, केवल उसे भाग लेने का अधिकार था, किसी भी प्रकार से मतदान देने का अधिकार नहीं था। ठीक है, तो यहाँ पर गवर्नर जनरल की परिषद में क्या किया इन्होंने इस एक्ट के द्वारा, एक विधि सदस्य की नियुक्ति की गई। कभी-कभी पूछा जाता है कि वो विधि सदस्य कौन थे, तो आपको मैं बता दे रहा हूं, लॉर्ड मैकाले साहब। लॉर्ड मैकाले को पहले विधि सदस्य के रूप में इस गवर्नर जनरल की परिषद में शामिल कर दिया गया। ठीक, चलिए अगला पॉइंट इस एक्ट के द्वारा जो आता है दोस्तों, वो आता है कि आपने देखा 1813 में जो व्यापारिक एकाधिकार था, ठीक है, जो व्यापारिक एकाधिकार समाप्त कर दिया गया था, लेकिन दो के साथ बचाए रखे थे। किसके साथ? चीन और चाय के व्यापार पर जो कंपनी का एकाधिकार था उसे वो क्या किए थे, बचा के रखे थे, उसे नहीं समाप्त किए थे। लेकिन 1833 का जब चार्टर एक्ट आता है तो वो जो व्यापारिक एकाधिकार था उसे भी पूरी तरीके से क्या कर दिए, समाप्त कर दिए। ठीक है, तो यहां पर क्या हो जाता है, व्यापारिक एकाधिकार, व्यापारिक एकाधिकार पूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से समाप्त कर दिया जाता है, समाप्त कर दिया जाता है। मींस जो चीन और चाय के साथ इनका एकाधिकार बना हुआ था, उस एकाधिकार को भी इन्होंने क्या कर दिया, पूरी तरीके से क्या कर दिया था, पूरी तरीके से इन्होंने समाप्त कर दिया था। ठीक है, उसके बाद एक और महत्वपूर्ण पॉइंट आता है इसमें, इसी एक्ट के द्वारा भारत में जो दास प्रथा थी, भारत में जो दास प्रथा को समाप्त किया गया। इसी एक्ट के द्वारा भारत में दास प्रथा को समाप्त कर दिया गया। और यदि कोई व्यक्ति दास प्रथा का प्रचलन करेगा तो वह अधिनियमानुसार यदि नियमानुसार वह व्यक्ति क्या होगा, दंडित किया जाएगा। उसके बाद जो सरकारी नौकरियां थी, सरकारी नौकरियों में सरकारी नौकरियों में व्याप्त भेदभाव को भी समाप्त कर दिया गया। भेदभाव को समाप्त कर दिया गया। मीन्स धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान, इन सब के आधार पर जो भेद किया जाता था उस सभी चीजों को उन्होंने क्या कर दिया, इस एक्ट के द्वारा खत्म कर दिया गया। और उसके बाद इन्होंने क्या कर दिया, जब खत्म कर दिया तो सभी व्यक्तियों को इसमें एकाधिकार, सरकारी नौकरियों में जो थोड़ा बहुत गतिरोध था या थोड़ा बहुत जो किसी प्रकार से डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था, इस एक्ट के द्वारा उस डिस्क्रिमिनेशन को पूरी तरीके से समाप्त कर दिया गया। ठीक, ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट आपके सन 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा आते हैं। इसको आप लोग ये देख लीजिएगा, बेहतर तरीके से समझ लीजिएगा। यदि कोई बिंदु आपको नहीं समझ में आता है तो आप बताइएगा, उसको एक बार फिर से हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। अब इसके बाद आता है हमारा 1853 का जो चार्टर एक्ट था, महत्वपूर्ण एक्ट है 1853। 1853 का चार्टर एक्ट। 1853 के चार्टर एक्ट के द्वारा इन्होंने क्या किया था, विधान परिषद की स्थापना कर दी। ठीक है, इन्होंने क्या किया कि जो कानून बनाने के लिए उन्होंने विधान परिषद की स्थापना कर दी। गवर्नर जनरल के लिए उन्होंने कहा जो कानून बनाते हैं वो विधान परिषद की स्थापना इसके लिए कर दी उन्होंने। उसके बाद दूसरा सबसे महत्वपूर्ण प्रावधान किया गया वो ये था कि विधि सदस्य जो 1833 में मैंने आपको बताया था कि 1833 में जो गवर्नर जनरल की परिषद थी उसमें एक विधि सदस्य को नियुक्त कर दिया गया, लेकिन उसे पूर्ण अधिकार नहीं दिया गया था। कैसे नहीं था पूर्ण अधिकार? मीन्स सलाह दे सकता था लेकिन किसी भी बिंदु पर वो मतदान नहीं कर सकता था, मीन्स पूर्ण एक पूर्ण अधिकार उसके पास नहीं था। यहां पर उन्होंने क्या किया, इस एक्ट के द्वारा उस विधि सदस्य को पूर्ण दर्जा दे दिया गया, पूर्ण दर्जा दे दिया गया। ठीक है, पूर्ण दर्जा दे दिया गया उस विधि सदस्य को। तीसरा पॉइंट इसमें आता है, सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट वो भी है, वो ये था कि कर्मचारी, कर्मचारी जो होते थे, कर्मचारी की नियुक्ति के लिए, नियुक्ति के लिए प्रतियोगी परीक्षाओं का, प्रतियोगी परीक्षाओं को प्रारंभ किया गया किया गया। मीन्स जो कंपनी के लिए कर्मचारी नियुक्त होते थे, उन कर्मचारियों के लिए इन्होंने क्या कर दिया, उन कर्मचारियों को उन्होंने ये कह दिया कि अब इन कर्मचारियों की नियुक्ति के लिए जो परीक्षा होगी वह प्रारंभ कर दी गई और ये परीक्षा जो है वो भारत में ही संपन्न कराई जाने लगी। ठीक है, तीन पॉइंट इसके द्वारा आ रहे हैं। विधान परिषद की स्थापना की जा रही है, जहां से प्रश्न बन सकता है। दूसरा पॉइंट आता है कि जो विधि सदस्य था उसे पूर्ण दर्जा दे दिया गया और कर्मचारी की की नियुक्ति के लिए प्रतियोगी परीक्षाओं का जो है वह क्या कर दिया गया, परीक्षा, प्रतियोगी परीक्षाओं का प्रारंभ इस एक्ट के द्वारा कर दिया गया। ये तो अठारह सौ तिरपन तक हमारा आता है बेटा। Company sorry East India company के अंतर्गत जो शासन व्यवस्था हमारी थी और जो संविधान का हमारा क्रमिक विकास हो रहा था उसके संबंध में यहां तक देखा हमने ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत जो शासन व्यवस्था थी। अब अगले टॉपिक में हम देखेंगे कि जब क्राउन के हाथ में चला जाता है शासन व्यवस्था तो वहां पर हमारे संवैधानिक विकास किस तरह से होता है। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। आगे की चीजें आगे की कक्षा में, आगे की वीडियो में हम लोग देखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।